देश दुनिया साहित्य या समाज, जहाँ होती है हर मुद्दे पर बात। विचार है, विमर्श है, हल है, निष्कर्ष है, हर सवाल का हाजिर है जवाब। जिससे जुड़ा है परंपरा संस्कृति। संप्रति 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 संप्रति।
दर्शकों नमस्कार, सम्प्रति में आप सबों का स्वागत है। सम्प्रति में आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करेंगे और विषय है महिला उद्यमी और अनुसूचित जाति जनजाति उद्यमियों पर। और इसके लिए आज हमारे पास विशेषज्ञ के तौर पर हैं श्री सुबीर पॉल, जो नेशनल प्रेसिडेंट हैं इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स के for S C S T and महिला उद्यमी।
women entrepreneurs जी।
सर बहुत स्वागत आपका।
धन्यवाद आपको।
सबसे पहले तो मैं आज जानना चाह रहा था कि आप जो chamber of commerce for S C S T and women entrepreneur के लिए क्या कर रहे हैं, क्या प्रावधान है जो आप कर रहे हैं?
सर सबसे पहले मैं आपको धन्यवाद देना चाहूँगा, दूरदर्शन को भी धन्यवाद देना चाहूँगा कि आज आपने मुझे एक प्लेटफॉर्म दिया अपने विचार को रखने के लिए, अपने बातों को रखने के लिए, जो कि जन जन तक ये बात पहुँचे।
हाँ हाँ।
और मैं बताना चाहूँगा कि Indian chamber of commerce for S C S T and women entrepreneurs एक ऐसा संस्था है जो कि उद्यमियों को आगे बढ़ाने के लिए काम करती है।
हाँ। हाँ हाँ।
ये संस्था 2018 में बनाया गया था। ये संस्था बनाने के पहले इसका मकसद ये था कि इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स बहुत सारे चैम्बर ऑफ कॉमर्स है, मगर आप देखे होंगे जितने भी चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडिया में हैं वो सारे बड़े बड़े उद्यमियों के लिए हैं, बड़े बड़े अरबपतियों के लिए है।
हम्म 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 हम्म
लेकिन छोटे उद्यमी को किसी ने ध्यान में रखा नहीं था कि छोटे उद्यमी बोलने से मान लीजिए कोई घरेलू स्तर पर, मतलब मान लीजिए एक जिसको हम लोग बोल सकते हैं कॉटेज इंडस्ट्री, जो घर घर में अपना छोटा इंडस्ट्री खोलते हैं।
हम्म हाँ हाँ। जी बिल्कुल।
सपोज कोई मान लीजिए अगरबत्ती बना रहे, कोई फिनाइल बना रहे, कोई मोमबत्ती बना रहे हैं, तो उनके लिए बड़ा बड़ा ये ज़रूरत नहीं पड़ती है।
हाँ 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 हाँ
तो वो छोटे अपने घर पे मान लीजिए आठ बाई आठ के रूम में ही वो कर लिया, बना लिया।
हाँ हाँ हाँ। जी बिल्कुल, घर में ही उत्पादन हो रहा है।
तो उनको आगे बढ़ाने के लिए किसी ने सोचा नहीं था।
हम्म हम्म हम्म
तो हम जबकि एस सी एस टी से बिलोंग्स करते तो हम उनके बारे में एक विचार किए कि एस सी एस टी के लिए सरकार ने काफ़ी योजनाएँ निकाले हैं, लेकिन उनको ये योजना तक पहुंचाने के लिए एक प्लेटफॉर्म चाहिए।
हम्म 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 हम्म। तो मुख्य तौर पे जैसे आप तो महिला उद्यमियों के लिए भी कर रहे हैं और अनुसूचित जाति जनजाति के लिए भी कार्य कर रहे हैं, मुझे विशेष तौर पे महिलाओं के लिए क्या आपकी संस्था काम कर रही है वो जानना है।
एक प्लेट जी जी सर, महिलाओं के लिए बोले तो महिला का रोल सबसे अहम है इस उद्यमिता के ग्राउंड पर, क्योंकि आप देखेंगे सपोज एक महिला अच्छा खाना पकाती है, तो आप देखे होंगे बड़े-बड़े शहरों में कि एक टिफ़िन सिस्टम भी चलता है।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
जैसे मैं दिल्ली में रहता हूँ, मैं जानता हूँ कि दिल्ली में एक ऐसा आ, मतलब महिला लोग ऐसा काम करते हैं कि घर घर में सपोज आप वहाँ जॉब कर रहे हैं, कि आप वहाँ पे बैचलर हैं, तो आपके पास में समय नहीं मिलता खाना पकाने के लिए, लेकिन उसमें महिलाएँ क्या करती है ना, आपको कांटेक्ट करती है कि साहब मैं आपका दोनों टाइम का खाना पका दूंगी, आप आइटम बताइए, बस मैं पका के दूंगी कि आप मेरा खाना को आप ट्रायल करके देखो।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, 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 जी। हाँ।
तो आपको आप करते क्या है, आप देखते हैं कि मेरे पास समय का कमी है, तो खाना के लिए आप उनको कॉन्टैक्ट दे दिए कि हाँ चलो आप खाना पका के दो बोल के।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो महिला का रोल बहुत बड़ा होता है।
हम्म,
महिला अगर घर में बैठती है तो जैसे पहले हम लोग क्या बोलते हैं वो आ, गोबर से हम लोग बनाते थे, आ, उपला, उपला जो बनाते थे, केवल अभी गोबर से उपला तक ही सीमित नहीं रह गया।
हाँ, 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 उपला, हाँ जी। हाँ, हमारे यहाँ उसको गोईठा, गोईठा भी कहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, गोईठा भी बोलते हैं।
हाँ, हाँ जी।
और गोबर एक ऐसा चीज़ है, मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं काफ़ी महिलाओं को ये बताना चाहता हूँ और जो खास करके गांव में रहती हैं कि गोबर से आप सिर्फ उपला नहीं बना सकते, गोबर से आप धूप बत्ती भी बना सकते हैं, गोबर से भी बहुत सारा प्रोडक्ट बनता है।
हाँ, हाँ। जी। हाँ, हाँ, हाँ। मतलब ये, ये आइडिया कहाँ से आया, ये विचार कहाँ से आपके पास?
सर ये आइडिया एक ऐसा है कि रिसर्च करते करते आइडिया आता है।
हम्म, हम्म।
तो आ, मतलब आ, एक बात बताता हूँ मैं बचपन में कि हम भी पहले आ, मतलब वो प्लास्टर ऑफ पेरिस से चौक बनाते थे जो बोर्ड पे लिखा जाता था।
जी। अच्छा।
बाद में मुझे एक आइडिया आया कि चौक तो भाई हम आ, उसको जैसे हार्ड प्रोसेस में डाल देते तो चौक बन जाता है, तो उसको हम मूर्ति भी बना सकते हैं, तो उसको हम छाछा में अगर डालते तो मूर्ति भी बनता है।
हम्म, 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 हम्म,
उसी तरह गोबर का भी वही हाल होता है कि आप गोबर को भी आप अलग वे में यूज़ कर सकते हैं। आपको मैं बताना चाहूँगा कि आप एक बार अमेज़न या फ्लिपकार्ट में आप उपले के बारे में एक बार सर्च कीजिए, उसका रेट आप देखिएगा जो कि वो डॉलर्स पे लेते हैं।
हम्म। बहुत ज़्यादा है। हाँ।
तो हमारे महिलाओं को पता नहीं इस बार, बार इस चीज़ को, और उसी चीज़ को हम लोग बताने के लिए बोलते हैं कि भाई आप, आप प्रोडक्ट तो बनाते हैं, प्रोडक्ट आप बनाइए, जैसे पापड़, महिला पापड़ तो बनाती है, लेकिन उसका अट्रैक्शन कहाँ पे ज़्यादा आता है जब पैकेजिंग उस टाइप का होता है कि एक महिला ने पापड़ बनाया, स्वादिष्ट बनाया, लेकिन उन्होंने पैकेजिंग पे ध्यान नहीं दिया कि उन्होंने सोचा कि मतलब मामूली एक पॉलीथीन में मैं पैक कर दूं, बस एक स्टिकर चिपका दूं, तो लोगों का ध्यान उस पर नहीं जाता है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी। जी, मतलब विपणन, मार्केटिंग से संबंधित।
बिल्कुल मार्केटिंग सिस्टम को ध्यान देना पड़ेगा। मार्केटिंग से भी, मार्केटिंग से पहले आपको पैकेजिंग को ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि आ, आपको बताना चाहूँगा कि एक हिंदी में कहावत है, जो दिखता है वही बिकता है।
जी। हाँ, हाँ।
तो आप अपने बच्चे को अगर मान लीजिए आप खुद एक आ, मतलब चिप्स बना के अगर देते हैं, चिप्स फ्राई करके देते हैं, तो बच्चे नहीं खाएंगे।
हम्म,
क्योंकि बच्चे को पता है ये तो लोकल हो गया। लेकिन आप देखिए बच्चे अट्रैक्ट कहाँ होते हैं कि जो पैकेजिंग वाले चिप्स मिलते हैं, क्योंकि वो पैकेट ही वैसा रहता। उसी तरह कि कोई भी प्रोडक्ट को, चाहे प्रोडक्ट का क्वालिटी थोड़ा कम भी हो, लेकिन उसका पैकेजिंग इस तरह होना चाहिए कि आपको इंटरनेशनल हाँ इंटरनेशनल मार्केट का टक्कर में होना चाहिए, तभी जाके आपका प्रोडक्ट बिकेगा।
हम्म आकर्षण बने।
अदरवाइज आप जितना भी प्रोडक्शन कर लीजिए, अच्छा क्वालिटी दे दीजिए, लोग नहीं समझ पाएंगे।
तो बहनें आप देख रही हैं, आप उत्पादन तो कर रही हैं, उत्पाद बना रहे हैं, लेकिन उनकी पैकेजिंग पे भी बहुत ध्यान देना और इसमें सुबीर पॉल साहब बहुत काम भी कर रहे हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल। जी जी जी।
आजकल बहुत चर्चा में है गोबर के दिया भी, और अभी दीपावली आ भी रहा है, तो आप इस टाइप के अलग अलग प्रोडक्ट्स के बारे में हमारे दर्शकों को बताएं।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। हाँ, मैं बताना चाहूँगा कि सिर्फ गोबर का दिया नहीं होता, गोबर का भी मूर्ति भी हो रहा है।
हाँ हाँ हाँ।
गोबर का मूर्ति बन रहा है, गोबर का मूर्ति का पूजन भी होता है, क्योंकि हम लोग हिंदू समाज में गोबर को हम लोग शुद्ध मानते हैं कि हर जगह सब हम लोग पूजा भी करते हैं तो पहले गोबर से लिपते हैं।
जी। जी। हाँ हाँ हाँ।
हमारे यहाँ कुछ भी अनुष्ठान होता है तो गोबर से हम लिपते हैं क्योंकि उसको शुद्ध किया जाता है।
हाँ हाँ बिल्कुल।
तो उसी तरह गोबर से हम लोग मूर्ति भी बनाते हैं और वो काफ़ी मतलब इको फ्रेंडली होता है।
हम्म हम्म हम्म।
आपको पता होना चाहिए कि आ, बताना चाहूँगा कि इको फ्रेंडली एक आ, गोबर का लकड़ी भी निकला हुआ है।
हम्म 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 हम्म
आ, गोबर का लकड़ी जो है हमारे साथ और एक संगठन जुड़ा हुआ दिल्ली में जो कि गोबर का लकड़ी बनाते हैं।
हम्म हम्म।
जिस तरह मान लीजिए कि आ, कोई गुजर जाते हैं, कोई अगर मान लीजिए डेथ हो जाती है तो हम लोग उनका दाह संस्कार करते हैं।
अच्छा हाँ। हाँ सांचे में ढाल के। हम्म हम्म हम्म।
तो लकड़ी जो है, लकड़ी अभी आ, जंगल को काटना हमारे लिए सही नहीं, क्योंकि हम आ, ग्रीन इंडिया को ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ। हाँ ठीक बात।
तो आप गोबर का जो लकड़ी होता है वो ज़्यादा असरदार होता है, बहुत अच्छा होता है। गोबर का लकड़ी का यूज़ किया जाता है, वो का, काफ़ी सस्ता भी होता है और बहुत टिकाऊ भी होता है गोबर का लकड़ी।
हम्म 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 हम्म
तो गोबर से काफ़ी प्रोडक्ट बनता है।
हम्म
और ख़ास करके मैं हमारे गांव के जो बहनें हैं, मैं उनके लिए बताना चाहूँगा कि गांव के बहन अचार भी बहुत अच्छा बनाते हैं।
हम्म हम्म। हाँ हाँ बिल्कुल।
गांव के बहनें जो है और बरी भी बहुत अच्छा बनाते हैं, पापड़ भी बहुत अच्छा बनाते हैं।
हाँ हाँ हाँ।
मत हाँ,
नहीं बनाती तो सब है, लेकिन इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स कैसे मदद कर रहा है उनको?
इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स यही चीज़ को मैं बताना चाहूँगा कि इंडियन चैम्बर ऑफ कॉमर्स का काम ये है कि एक उद्यमी, आप मान लीजिए आप एक साइकिल साइकिल का दुकान भी खो, खोले, अगर मान लीजिए आप एक उद्यमी हुए तो आपको कैसे आगे बढ़ाएंगे?
हाँ हाँ। हाँ हाँ। जी। हम्म हम्म।
सिर्फ आप जब मान लीजिए कुछ भी काम आप करते तो उस लेवल तक ही आप रहते कि मेरे पास दस कस्टमर आएगा डेली का या बीस कस्टमर आएगा, बस उतना ही मेरा आमदनी है, लेकिन उतना नहीं है, आप उससे भी आपको आगे बढ़ना पड़ेगा।
हाँ हाँ। हम्म
तो आगे कैसे आगे कैसे बढ़ेंगे?
हम्म हम्म
सपोज मान लीजिए कोई आ, पापड़ का प्रोडक्शन कर रहे घर पे, एक महिला अगर पापड़ का प्रोडक्शन करे वो कितना कर पाएगी? पाँच सौ हज़ार का ही कर पाएगी, क्योंकि उनका एक बजट होता है।
जी। हम्म हम्म
लेकिन उसको बढ़ाएंगे कैसे कि उनको सरकार के तरफ से एक प्रोत्साहित मिलना चाहिए, प्रोत्साहन मिलना चाहिए। तो प्रोत्साहन क्या किस, किस तरह का प्रोत्साहन मिलेगा?
हम्म हम्म हम्म
सपोज एक महिला को अभी मान लीजिए बीस हज़ार रुपये की ज़रूरत है, तो बीस हज़ार रुपया वो
हम्म हम्म
बैंक से लोन करेगी। तो बैंक से लोन जब करते हैं तो उनको सब्सिडी दिया जाता है।
हम्म हम्म हम्म
जैसे PMEGP prime minister employment generation programme है।
हम्म
तो उसमें क्या होता है कि आप मान लीजिए एक लाख रुपए अगर आप लोन लेते हैं तो अगर मान लीजिए आप ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं और एस सी है तो आपको 35 परसेंट सब्सिडी मिलेगा।
हम्म हम्म जी।
मैं एक एक लाख रुपए लेते हैं तो पैंतीस हज़ार रुपये आपको सब्सिडी मिल जाएगा, छूट मिलेगा।
हम्म
यानी कि आपका लोन अमाउंट मतलब पैंसठ हज़ार रुपया हो गया।
पैंसठ हज़ार हुआ।
तो उसी तरह अगर मान लीजिए शहर में अगर कोई है, शहर में अगर एस सी एस टी या फिर महिला है तो उनको पैंतीस परसेंट नहीं मिलती है, उनको पच्चीस परसेंट मिलती है, मगर मिलती है, ठीक है।
हम्म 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 जी मिलती है।
तो ये जो प्रो, आ, आ, मतलब प्रोत्साह प्रोत्साहित जो करने के लिए प्रोत्साहन जो राशि है उनको किस तरह मिलेगा, उनको तो पता नहीं है।
प्रोत्साहन राशि जिसको आप बोलते हैं। हाँ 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 हाँ।
तो हम इसको बताते हैं उन लोगों को।
बताते ज़ाहिर है आप इतना बड़ा इतनी बड़ी संस्थान के कुछ आप लोग मिल के चला रहे हैं तो झारखंड राज्य में भी आपके लोग काम कर रहे होंगे।
हम आ, जी जी।
उन तक आप कैसे बहुत सरल तरीके से पहुंच जाते हैं या वो आप तक कैसे पहुंच पाए? हमारी महिला उद्यमी हुए या एस सी एस टी के वर्ग के जितने उद्यमी भाई बंधु हुए।
अभी झारखंड राज्य में हमने दो महीना पहले चार जिला में हमने कार्यक्रम किया था।
हम्म
एक्चुअली हम किसी को बोलते नहीं आप हमारे पास आओ, हम उनके पास जाते हैं, क्योंकि हम एक संगठन है और वो संगठन ऐसा संगठन हम है कि हो सकता है उनको हमारा कांटेक्ट नंबर नहीं मिला हो।
जी। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
आ, लेकिन ये बात है कि आपके कार्यक्रम के जरिए हम अगर कांटेक्ट नंबर दे भी देंगे, उतना ही लोग कांटेक्ट नंबर पाएंगे जितना लोग आपका कार्यक्रम को देख रहे हैं।
हम्म हम्म। देखिए, हमारा दूरदर्शन का कार्यक्रम सुदूर और ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत देखा जाता है और दर्शक हमारे अभी भी आप कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी बिल्कुल।
हाँ।
आ, ये बात तो एकदम सही बात है कि आ, ग्रामीण क्षेत्र में दूरदर्शन को लोग ज़्यादा पसंद भी करते हैं, क्योंकि आ, दूरदर्शन का कार्यक्रम उस तरह का होता है।
हाँ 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 बहुत पसंद करते हैं।
हाँ जी, प्रोत्साहित वाला कार्यक्रम होता है।
जानकारी हो रहा है। हाँ हाँ बिल्कुल।
हाँ, तो मैं बताना चाहूँगा कि आप अगर हमारा भी कांटेक्ट नंबर रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं कि हमारा कांटेक्ट नंबर भी आपको दे देंगे, ताकि ग्रामीण क्षेत्र के जो लोग हैं वो हम तक किस तरह पहुँच सके, हमको हमको हमसे संपर्क कैसा साध सके।
हाँ हाँ जी। जी। हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म। हाँ, उसी पे मेरा अगला सवाल भी था सुबीर साहब आपसे कि नेटवर्क कैसे बनाएं, मतलब कैसे आप चेन बना करके एक दूसरे को जोड़ सक रहे हैं, ऐसा कुछ प्रयास आप कर रहे हैं क्या?
देखिए, नेटवर्क हम ऐसा बनाए थे कि जब मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष बना था आज से दो साल पहले, तो सिर्फ तीन राज्य में काम हो रहा था, चल रहा था कि एक उड़ीसा में चल रहा था, सबसे मेजर काम उड़ीसा में चल रहा था, और एक मध्य प्रदेश में चल रहा था, और एक झारखंड में चल रहा था।
हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म
तो हम प्रत्येक राज्य का भ्रमण करना चालू किए थे तभी कि हम बोले कि जब हम एक संगठन चला रहे तो लोगों को संगठन से जुड़ने के लिए हमें लोगों से संपर्क करना पड़ेगा।
हम्म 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 हम्म
तो हम लोगों से संपर्क करते गए।
हम्म
हर राज्य से हम दस दस लोगों को जुड़े हैं।
उन दस को मैंने बोला एक एक लोग दस को जुड़ो अब।
हम्म हम्म।
तो जैसे चेन सिस्टम होता है उनको हमने बोला। तो अभी लगभग चौबीस राज्य से हम जुड़ चुके हैं।
हम्म
और ख़ास करके नॉर्थ ईस्ट से भी ज़्यादा जुड़े हैं। नॉर्थ ईस्ट जो सेवन सिस्टर बोलते हैं हम लोग, नॉर्थ ईस्ट से जुड़े हैं।
हम्म।
और ख़ास करके हम लोग उनको सरकारी योजना को उन तक हम लोग पहुंचाते हैं, क्योंकि आ, होता क्या है कि सरकारी योजना को बहुत लोग ध्यान नहीं देता।
हम्म। पहुँचाते हैं।
आजकल तो बहुत सुविधा हो गया कि सबके हाथ में मोबाइल है, लेकिन आजकल मोबाइल का उपयोग तो लोग टाइम पास करने के लिए कर रहे हैं।
हम्म हम्म
उसमें जो अच्छा कार्यक्रम होता है, मान लीजिए दूरदर्शन में होता है या फिर किसी भी चैनल पे होता है, उसको ध्यान बहुत कम देते हैं, सरकारी योजना को भी ध्यान कम देते हैं।
हम्म हम्म
तो हम लोग करते क्या है कि हम लोग एक नेटवर्किंग सिस्टम बना के रखे हैं कि भाई आप दस लोगों को कांटेक्ट करो, वो दस लोगों को कांटेक्ट करेंगे कि हमसे आप जुड़ो।
हम्म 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 हम्म। जी बिल्कुल। हम्म हम्म
हमसे जुड़ने के बाद में आप अगर एस सी एस टी है, आपके लिए क्या योजना है सरकार का, आप अगर जनरल है आपके लिए क्या योजना है।
हम्म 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 हम्म
ऐसा नहीं कि हम एस सी एस टी संस्था चलाते हैं तो केवल एस सी एस टी को ही देखते हैं, हम लोग जनरल को भी देखते हैं, क्योंकि हम चाहते हैं हर किसी को रोजगार मिले।
हम्म हम्म। जी, हमारे दर्शक आपसे सीधे सीधे कैसे जुड़ सकते हैं? मेरा ये प्रश्न बहुत वाजिब है, इसलिए कि हमारे दर्शक अभी देख रहे हैं, आपको देख रहे हैं और लाइव चल रहे हैं हम लोग, तो आप एक बार बताएँ कि कैसे जुड़ सकते
हमारे आप गूगल पे जाइए, आप Indian chamber of commerce for S C S T आप आ, उसमें क्लिक कीजिएगा, देखिए लिख लिख के अगर आप उसमें एंटर करिएगा तो हमारा एड्रेस भी आ जाएगा, फ़ोन नंबर भी आ जाएगा।
हम्म
अगर आपके पास फ़ोन नंबर नहीं है, मैं अपना फ़ोन नंबर बताता हूँ आपको, seven double zero eight three nine triple two seven.
हम्म
तो इस नंबर पे आप कॉल करें या फिर मैसेज करें। और आपसे मेरा निवेदन है, आप जब भी कॉल या मैसेज करते हैं, आप किस राज्य से बोल रहे हैं तो आप उस राज्य का नाम जरूर मेंशन करें, ताकि हम उस राज्य में हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव है उनको हम बता सकें कि आपको कांटेक्ट करें और आपको किस तरह से आगे बढ़ना है, आपको क्या सहयोग चाहिए, आपको क्या हेल्प चाहिए, हम लोग जानना चाहेंगे, उस दिशा पे आपको ले जाएंगे हम लोग।
हम्म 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 एक आम उद्यमी, एक आम महिला जो इन सब बातों से अनभिज्ञ हैं, वो उनके लिए कौन कौन से उद्योग मायने रखेंगे, वो क्या शुरू कर सकती हैं, कौन सा व्यापार शुरू करें, कुछ ऐसे आप उद्यम के बारे में बताएं कुछ।
देखिए, खास करके महिला लोगों के लिए काफ़ी सुविधा है अपने उद्योग को बढ़ाने के लिए, क्योंकि फूड प्रोसेसिंग एक ऐसा इंडस्ट्री है कि सबको खाना चाहिए, किसी को भी, हाँ, कोई भी इंसान है सबको खाना चाहिए।
हम्म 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 हम्म
तो खाना किस तरह का चाहिए, कोई स्नैक्स खाते हैं तो कोई मान लीजिए चाइनीस आइटम खाते हैं, तो कोई मान लीजिए खाना खाते हैं।
हम्म हम्म जी।
तो सभी आप, जैसे मैंने आपको पहले भी उदाहरण दिया था कि महिला जैसे बड़ी पापड़ बना सकते हैं घर पे, उसका आप उद्योग खोल सकते हैं।
हम्म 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 हम्म
का पापड़ सिर्फ एक किस्म का नहीं होता, पापड़ बहुत सारे हैं।
हम्म
बहुत सारे किस्म का बड़ी भी बहुत सारे हैं। बड़ी आप बनाते, खाली आप उड़द दाल का नहीं बनाएँगे, आप मूंग दाल का भी निकला हुआ, मसूर दाल का भी निकला हुआ। अब ऐसा है कि रिसर्च एक ऐसा चीज़ है, अरे एक्सपेरिमेंट एक ऐसा चीज़ है कि आप एक्सपेरिमेंट कर करके आप अपना प्रोडक्ट का क्वालिटी, वैरायटी और उसका, उसको मतलब उसका पॉपुलैरिटी भी बढ़ा सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो महिला सब, सभी काम में महिलाएँ निपुण है और महिला लोग तो मैं प्रणाम करना चाहूँगा कि हम भी किसी महिला के पेट से जन्म लिए हैं कि महिला ऐसा है कि उनसे हम सीखते हैं, हम बिल्कुल।
हम्म तो है। हम्म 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 हाँ। सही बात। हाँ उनको भूख का ख्याल है कि मैं भूखा हूँ उनको ख्याल है।
और बिल्कुल महिला को काफ़ी महिला ध्यान देती है।
हम्म हम्म।
और मैं खास करके हमारे झारखंड के आदिवासी महिला जो है, जनजातीय महिला, उनको तो बहुत मैंने हाथ जोड़ के प्रणाम करूँगा कि वो इतना माने काम करती, इतना मेहनत करती है कि घर दिखने के साथ साथ अपना बिजनेस भी संभालती है और माने समाज का भी ध्यान देती है, अपना फैमिली का भी ध्यान देती है।
हम्म। जी। हम्म
ऐसे महिला को ज़्यादा से ज़्यादा प्रोत्साहित करना ज़रूरी है ताकि वो आगे बढ़ पाए।
हम्म हम्म जी लैंगिक रूढ़िवादिता रही पहले हम पुरुष प्रधान मानते थे अपने आप को लेकिन अब समकक्ष खड़ी है वो महिलाएँ।
जी।
तो इनको मैंने मेरा वही सवाल है कि इनको हम आप कैसे मध्यस्थता करते हैं आप कैसे कितने रुपए से कैसे मदद कर देंगे कि वो तुरंत एक उद्योग लगा ले किसी पर्व त्यौहार में अपने प्रोडक्ट्स बेच दे बहुत आसानी से कैसे आप मार्केटिंग में मदद करेंगे उनको?
देखिए, आपने जो सवाल किया वो सवाल बहुत अहम सवाल है, क्योंकि मैं जब कश्मीर में भी काम करने गया था, ये लैंगिक जो फीलिंग्स है वो हमारे सामने आया था कि भाई आप पर्दा से बाहर नहीं जा सकते।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म जी।
आप जानते हैं जैसे उन लोग मुस्लिम ये से आते हैं तो उनके थोड़ा रिस्ट्रिक्शन रहते हैं कि आप बुरखा से बाहर नहीं जा सकते, लेकिन आ, उन वहाँ के भी महिलाएँ जो है, वहाँ के भी महिलाएँ आगे आई है और आपका काफ़ी हैंडीक्राफ्ट हैंडलूम में काफ़ी आगे निकल चुकी है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो मैं झारखंड का भी महिला को भी बोलूँगा, खास करके पुरुष लोगों से हाथ जोड़ के निवेदन करूँगा कि आप फीलिंग्स ना करें, वो ज़माना ख़त्म हो गया।
हम्म हम्म।
आप अगर मान लीजिए आपके घर में कोई महिला अगर काम कर रही है तो आप प्रोत्साहित ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपका प्रोत्साहन से उनका आधा दुख जो है दूर हो जाएगा, वो बहुत आगे निकल सकती है।
हम्म बहुत आगे।
तो मैं पुरुष वर्ग से मैं निवेदन करूँगा कि आप जो फीलिंग्स है उसको हटा दीजिए। आपके घर में अगर मान लीजिए आपके माँ कर रही है काम, या फिर आपके वाइफ कर रही है, या आपकी बेटी कर रही है, आप उसको प्रोत्साहन ज़रूर कीजिए कि प्रोत्साहित बिना आप वो आगे नहीं बढ़ पाएंगे, क्योंकि आपका जो प्रोत्साहन प्रोत्साहन जो है वो उसके लिए सबसे नंबर वन होना चाहिए, क्योंकि उसके बाद ही वो आगे बढ़ने के लिए ये करते हैं।
जी।
उनके ऊपर आप भरोसा रखिए और उनको आप ज़रूर सपोर्ट कीजिए। बाकी आपको हम कॉन्टैक्ट नंबर दिए, आपको मैंने बता भी दिया। और सेकेंड बात, रांची में अगर आप है, मान लीजिए झारखंड में है, झारखंड में national S C S T hub है जो कि एन एस I C चलाती national S C S T hub.
हम्म हम्म
National S C S T hub भी सब्सिडी देती है। आपको मशीन अगर चाहिए तो मशीन के लिए 25 परसेंट सब्सिडी भी देती है। काफ़ी संगठन है, ऐसा नहीं कि केवल S C S T hub है बोल के। अभी सिडबी भी देती है, सिडबी का भी काफ़ी अच्छा मतलब काफ़ी योगदान है।
हम्म हाँ इनका योगदान है।
सिडबी बोलने से small industries development bank of India.
हम्म।
और अभी ई मार्केटिंग भी है गवर्नमेंट का, जो जेम हम लोग बोलते हैं, जेम पोर्टल बोलते हैं।
हम्म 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 हम्म
जैसे आप दूरदर्शन में तो आपको पता ही होगा कि जेम का थ्रू से आपको सामान खरीदना पड़ेगा।
हम्म, हाँ बिल्कुल।
आप चाहे एक रुपया का भी सामान खरीद दीजिए तो जेम का थ्रू से आप जेम पोर्टल से ही ऑर्डर करेंगे।
हम्म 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 हम्म।
तो जेम है कि गवर्नमेंट ई मार्केटिंग जो है जेम का थ्रू से आप अपना सामान को बेच सकते हैं। और उसके बाद में ई मार्केटिंग बहुत सारा प्लेटफॉर्म है, हम भी आपको ई मार्केटिंग प्रोवाइड।
क्या आप मूल्य निर्धारण में भी उनको मदद करते हैं? क्या होता है कि दो का सामान एक में पौने में बेच के बेचारों को संतुष्ट होना पड़ता है, तो क्या उचित दाम मिले इसका प्रयास कर
बिल्कुल, इसके लिए एमएसपी भी लागू है और एमएसपी हम लोग जैसे मैं बताया आपको कि हम जब आप कांटेक्ट करते, जब भी कोई उद्यमी हमसे कांटेक्ट करते तो मैं पहले आप उनको पूछता हूँ कि आपका प्रोडक्ट क्या है।
नहीं, आप लोग क्या करते हैं आपकी सर? हाँ हाँ। हम्म हम्म। जी।
प्रोडक्ट को हम लोग देखते हैं पहले, उसका सामान को देखते हैं, क्योंकि हमको मुझे उद्यमी के साथ साथ कस्टमर का भी ध्यान रखना पड़ेगा कि सपोज हम एक उद्यमी हैं, आप अगर एक कस्टमर है, तो अगर मान लीजिए मैं एक पापड़ बनाया तो आप वो पापड़ को आप देखेंगे कि ये फलना फलना सामान से बनाया गया, तो आप बहुत उत्सुकता से खरीदेंगे, खरीद के आप घर लेके जाएंगे, तो घर लेके जब उसको पापड़ को फ्राई करके आप खाएंगे, अगर आपको उसमें क्वालिटी में कुछ गिरावट नज़र आया या फिर क्वालिटी में कुछ ख़राब नज़र आया तो उनका मार्केटिंग ख़राब हो जाएगा, उनका प्रोडक्ट ख़राब हो जाएगा।
अच्छा। हम्म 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 हम्म। क्वालिटी। हम्म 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 हम्म
तो इसीलिए हम उनको ट्रेनिंग भी देते हैं, स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग भी देते हैं, और सरकार की तरफ से भी स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग है, जैसे मिनिस्ट्री ऑफ msme की तरफ से भी ट्रेनिंग दिया जाता है, स्किल डेवलपमेंट एनएसआईसी से भी ट्रेनिंग दिया जाता, सिडबी की तरफ से भी ट्रेनिंग दिया जाता।
हम्म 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 हम्म
ये सारे लोगों से आप अगर कांटेक्ट करते हैं आप कर सकते हैं, या फिर हमसे कांटेक्ट करने से हम सारा लिस्ट हम दे देते हैं।
जी जी।
जो भी उद्यमी हमसे कांटेक्ट करता है हम उनके, मान लीजिए झारखंड के अगर कोई हमें उद्यमी बताते कि हमें मदद चाहिए, कि मान लीजिए उनको फाइनेंशियल मदद चाहिए तो हम फाइनेंशियल मदद मदद करते हैं, अगर उनको मार्केटिंग मदद चाहिए तो मार्केटिंग मदद करते हैं।
हम्म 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 हम्म
अच्छा, आपको और एक बात बताना चाहता हूँ, मान लीजिए कोई उद्यमी कि सामान अपना इंडिया में बेच रहा है, उसका सामान का क्वालिटी बहुत अच्छा है, तो उसको फॉरेन जाने के लिए चांस मिलता है।
हम्म हम्म जी। हाँ। हम्म। जी।
मिनिस्ट्री ऑफ msme उनको तीन लाख रुपया वित्तीय सहायता देती है।
देती है जाने के लिए।
क्यों? कि वो फ्लाइट में जाएंगे, आएंगे, वहाँ पे रहेंगे, खाएंगे, स्टॉल का चार्ज सारा सब मिला के उनके लिए तीन लाख रुपए रखा हुआ, जो कि एस सी एस टी के लिए भी हंड्रेड परसेंट सब्सिडी है।
हम्म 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 हम्म
अब जनरल के लिए एटी फाइव परसेंट था, अभी जनरल के लिए भी वो आ, मतलब सब्सिडी हंड्रेड परसेंट कर दी है।
हम्म हम्म, माफ हो गया, माफ हो गया, हाँ हाँ।
तो इसमें क्या है ना, आ, सरकार को भी पता होना चाहिए कि भाई आप कितना उत्सुक है।
हम्म हम्म
आप ऐसा नहीं है कि सरकार का योजना आप तक पहुंच नहीं पा रही, अलग बात है, क्योंकि सरकार का योजना का लाभ आपको ज़्यादा से ज़्यादा लेना चाहिए।
हम्म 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 हम्म, मतलब आप जागिए, बारिश हुआ, आपने गुंगू ओढ़कर छुआ बेतरा करके धान की रोपा रोपन रोपनी करी, अब समय है कि कुछ सीख ले, प्रशिक्षण प्राप्त कर ले और उसके बाद कुछ बनाए, कोई ऐसे उत्पाद बनाए जिनका जिनका आपको मूल्य मिल पाए।
बिल्कुल।
शायद उसी के बारे में आप बात कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो अब जैसे बहुत सारी बातें हो गई, किस किस प्रकार की वित्तीय सहायता इनको प्राप्त हो सकती है और कहाँ से?
वित्तीय सहायता देखिए मार्केटिंग के लिए अलग होता है। मार्केटिंग के लिए ऐसा है कि आप सब सपोज अपना सामान को बेचेंगे, कहाँ बेचेंगे?
हम्म, हम्म,
देश भर में अच्छे अच्छे एग्जीबिशंस होते हैं, डोमेस्टिक एग्जीबिशन बोलते हैं।
हम्म, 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 हम्म,
देश भर में जब एग्जीबिशन होते हैं वो msme के थ्रू से होते हैं, एनएसआईसी के थ्रू से होते हैं, सिडबी के थ्रू से होते हैं और राज्य सरकार के थ्रू से भी होते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
जैसा आपके सरस मेला है, पल्लीश्री मेला है, ये सारे अभी झारखंड राज्य का भी काफ़ी एग्जीबिशंस होते हैं, तो उस पर आप पार्टिसिपेट करेंगे।
हम्म, हम्म, बहुत चल रहा है। हाँ, अभी तो हम्म,
पार्टिसिपेट करने के लिए आप msme के थ्रू से कर सकते हैं या फिर हमें बताइए, हम आपके लिए रिकमेंड करेंगे कि भाई आपको स्टॉल दिया जाए।
हम्म,
पहला। सेकंड बात यह है, कुछ एग्जीबिशन प्राइवेट होती है।
हम्म, हम्म,
जो प्राइवेट जब होती है कि आपको मान लीजिए आप झारखंड में रहते हैं तो आपको बेंगलोर में जाना है, एक प्राइवेट एग्जीबिशन है, वो सरकारी नहीं है। तो प्राइवेट एग्जीबिशन जो है उसमें आपको पार्टिसिपेट करना, लेकिन उनका स्टॉल का चार्जेस है कि स्टॉल का चार्जेस आपको बीस हज़ार रुपये चाहिए।
हम्म, हम्म,
तो बीस हज़ार रुपये जो स्टॉल का चार्जेस होता है तो उसमें आपको देखना पड़ेगा कि msme का एक लिस्ट होता है, my M S M E dot gov dot in में आप, आप अगर जाते हैं तो उसमें सारा लिस्ट आपको मिल जाएगा।
हम्म,
देश भर में जितना एग्जीबिशंस होता है msme के अप्रूवल से कितना हो रहा है, तो आप msme से अप्रूवल से, msme के अप्रूवल से प्राइवेट एग्जीबिशन बहुत सारा होता है देश भर में।
हम्म,
तो उसमें msme करती क्या है कि आप मान लीजिए बीस हज़ार रुपये से अगर स्टॉल लिए हैं तो स्टॉल का जो बीस हज़ार रुपये आपको रिम्बर्समेंट हो जाएगा एग्जीबिशन के बाद में।
हम्म, अच्छा,
जब एग्जीबिशन खत्म हो जाती है तो आपको रिसिप्ट जो मिलता है वो ऑनलाइन सा, सारा चीज़ ऑनलाइन हो गया, अभी कुछ किसी के टेबल में जाने की ज़रूरत नहीं है, जागरूकता भी काफ़ी हो गया।
ऑनलाइन हो गया। अब तो जागरूकता भी काफ़ी आ गई है। हाँ, हाँ, हाँ,
प्लस आपको पच्चीस हज़ार रुपये एडिशनल msme मिनिस्ट्री दे रही है कि आप जाना आना जो करेंगे, ट्रेन का खर्चा हो या फ्लाइट में जाइए या ट्रेन में जाइए, उसमें कोई प्रोविज़न नहीं है।
अच्छा। हम्म, हम्म,
msme बोली नहीं कि आप ट्रेन में थर्ड क्लास में जाओ और सेकंड क्लास में, ऐसा कुछ भी नहीं है, आप एसी में जाओ, लेकिन आपका सीलिंग है पच्चीस हज़ार रुपया डोमेस्टिक के लिए।
हम्म, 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 उसमें आप जा सकते।
आपका जाना आना खाना पीना रहना सारा उसी में है।
हम्म, हम्म, हम्म,
बस आने के बाद में आप ऑनलाइन सब सारा अपलोड करिए, msme अपने आप आपका जो बैंक अकाउंट है उसमें रिम्बर्समेंट कर देगी।
हम्म, हम्म, हम्म,
ये एक मार्केटिंग का बहुत ही बड़ा, बहुत तगड़ा, मतलब बोला जाए तो बहुत तगड़ा प्लेटफॉर्म है।
ये बहुत हाँ, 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 हाँ,
आ, लोग एक बार ए, एक बार मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ दर्शक बंधु को कि आप अगर एक बार इससे जुड़ जाते हैं उद्यमिता से तो आप इमेजिन नहीं कर पाएंगे कि आप इतना आगे निकल जाएंगे ना।
हम्म,
इसमें फ़ायदा ये है ना कि आ, अगर आप एक उद्यमी हैं तो आप मान लीजिए आप दस हज़ार का बिजनेस करें तो कल एक लाख का होगा वो। तो जब एक लाख का होता है या बीस हज़ार का होता है या बढ़ता है तो आपको लोगों की ज़रूरत पड़ती है, तो आप लोकल लोगों को आप एम्प्लॉयमेंट दे सकते हैं।
हम्म, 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 हम्म,
तो आपको काम करने के लिए लोग चाहिए होगा ना, तो आप लोकल अपना गांव से आप एम्प्लॉयमेंट दे, आप एम्प्लॉयमेंट जनरेट भी कर रहे हैं, तो इसमें बहुत फ़ायदा है।
हम्म, चाहिए होगा, एक समूह बनाया जा सकता है। हाँ, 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 हाँ,
सरकार इतने सारे स्कीम्स दे रही है, हम चाहते हैं हम ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसका फ़ायदा उठाएं, क्योंकि
हम्म, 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 हम्म। हमारे बहुत दर्शक कार्यक्रम देख रहे हैं और बहुत जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। पॉल साहब, एक चीज़ बताइए, इस कार्यक्रम में हमने महिलाओं पे चर्चा करी, लेकिन जो पुरुष दर्शक हमारे देख रहे होंगे, क्या वो भी उद्यमी बन सकते हैं? आपसे मदद ले ले सकते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल पुरुष बन सकते हैं। हाँ जैसे मैं देखा हूँ अभी काफ़ी जगह में ऐसा होता है सेल्फ हेल्प ग्रुप <clears throat> जो समूह बना रहता है, तो समूह में महिला लोग उसका प्रोडक्शन करते, काम करते, उसका मार्केटिंग पुरुष करते।
हाँ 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 हाँ। हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म। हाँ करते तो है।
अभी मान लीजिए बाहर एग्जीबिशन जाना है, कोई महिला का बच्चा छोटा है या उसका गोद में बच्चा, वो महिला जा नहीं सकती ना, तो उसका मार्केटिंग करते पुरुष, तो मार्केटिंग करके लेते, वो अपना एक अंडरस्टैंडिंग रहता है।
हम्म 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 हाँ। एक छोटा सवाल है जाते जाते, स्टार्टअप के लिए कुछ योजना है आपकी? आप लोग कुछ उसके लिए प्रोत्साहित करते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल स्टार्टअप के लिए योजना है और स्टार्टअप के लिए अभी भारत सरकार ने काफ़ी बड़ा राशि दे रहे हैं और अभी वो दिया भी जा चुका काफ़ी।
आप उनको जागरूक करते हैं?
बिल्कुल स्टार्टअप को भी हम जागरूक करते हैं।
हाँ हाँ हाँ
बहुत सारे स्टार्टअप ऐसा भी है कि इनोवेट, एक मैं बताना चाहूँगा आपको आ, सर आ, एक हाँ इनोवेटिव इनोवेटिव एक स्कीम है जो msme मिनिस्ट्री का, कि अगर आप कोई भी सामान, कोई भी प्रोडक्ट आप ऐसा बनाइए जो कि मार्केट में नहीं है, या कोई मशीन बना लीजिए या कोई डिवाइस बना लीजिए, कुछ भी बना लीजिए, वो इनोवेटिव होना चाहिए।
मतलब समय की कमी है, छोटा उत्तर। हाँ। हाँ हाँ हाँ। हाँ।
आपको सरकार फ्री में पंद्रह लाख रुपए देगी, मिनिस्ट्री ऑफ msme ऑनलाइन में आपको देगी, किसी को पकड़ने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म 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 हम्म।
आप मिनिस्ट्री ऑफ msme का आपके हाथ में मोबाइल है, सभी के हाथ में मोबाइल है, आप उसमें से मिनिस्ट्री ऑफ msme का साइट खोलिए या इनोवेटिव इंडिया खोल लीजिए, आप देखिए इनोवे, इनोवेशन का टोटल आ जाएगा आपके पास में। आप सरकार का योजना का फुल फायदा उठाइए।
पॉल साहब, आपसे बात तो बहुत करने की इच्छा है, समय ने कभी बांधा कभी छोड़ा, लेकिन आज बांधा हुआ है, इसलिए हमें इजाज़त लेने की आवश्यकता है।
जी। बिल्कुल। जी जी।
अब दर्शकों फिर मिलेंगे, सम्प्रति देखते रहे और जानकारी प्राप्त करते रहे।
ज़रूर।
नमस्कार।
नमस्कार।